Hello Friends, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके यूट्यूब चैनल AP ब्लॉगर में। दोस्तों, सीएनजी का जो सिलेंडर का स्टैंड होता है, काफ़ी लोगों को मैंने देखा है कि वो स्टैंड काफ़ी ऊंचा टाइप से लगवाते हैं। उसके पीछे क्या कारण है कि जैसे कि ऊंचा अगर स्टैंड लगवाया तो टायर, जो स्टेपनी टायर होता है वो नीचे उसके सेट हो जाता है, उसके ऊपर CNG cylinder प्लेस हो जाता है। जो कि अगर मैं बताऊं आपको कि आफ्टर मार्केट अगर आप ये ऊंचा वाला स्टैंड लगवाते हैं तो दोस्तों ये अप्रूवल नहीं है इसके लिए, मतलब अपनी ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी से इसको कोई भी अप्रूवल नहीं है। अगर किसी वजह से इंस्पेक्टर ने आपका, यानी कि इंस्पेक्शन इंस्पेक्टर जो होता है, अगर आप आरसी पे चढ़वाने के लिए जा रहे हैं अपनी सीएनजी को, तो अगर उसने किसी वजह से डिग्गी खोल के देखी और डिग्गी खोल के ने के बाद उसने सिलेंडर के जो स्टैंड है उसको अगर एक बार माइंड में कर लिया, मॉनिटर कर लिया या चेक कर लिया यूं कहें, तो वो रिजेक्ट कर सकता है आपकी सीएनजी किट की इंस्टॉलमेंट को। तो कभी भी आप देखेंगे कि सीएनजी किट का जो पूरा डायग्राम बना हुआ होता है, जब आपको सीएनजी आप इंस्टॉल कराते हैं किसी भी फिटमेंट सेंटर से, तो आपको एक पेपर में एक डायग्राम भी बना हुआ मिलता है। जब आपको, अगर आप अपने से इंडोर्समेंट करा रहे हैं सीएनजी का, तो आपको वो पेपर देगा, सारी एक फाइल बना करके दे देगा आपका जो फिटमेंट सेंटर का जो मालिक होगा या जिससे भी आपने सीएनजी किट इंस्टॉल कराई है, तो उसमें आप देखेंगे एक पेपर ऐसा होगा जिसमें डायग्राम भी मेंशन होगा। तो दोस्तों उस डायग्राम में सीएनजी का सिलेंडर किस पोजीशन में होना चाहिए और कितनी उसकी हाइट होनी चाहिए, ये भी मेंशन रहता है। हालांकि अगर ठीक है, अगर आपने किसी वजह से ये है कि इंस्पेक्टर इंस्पेक्शन इंस्पेक्टर ने अगर आपका ये नहीं देखा, आपकी सीएनजी एंडोर्स हो भी गई आरसी में, इसका नुकसान ये है दोस्तों कि जब आप ऊंचा स्टैंड लगवाते हैं तो उसका ग्रेविटेशनल फोर्स भी ऊपर आ जाता है। यानी कि देखें, सेंटर ऑफ ग्रेविटी एक रहनी चाहिए जो नीचे रहनी चाहिए। बिल्कुल गाड़ी से चिपका हुआ अगर सिलेंडर रहता तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी नीचे रहती है। जब आप ऊंचा स्टैंड लगवाते हैं, सिलेंडर आपका हो गया ऊंचा, ठीक है, ऊंचा जब हो गया तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी आपकी ऊपर उठ गई। उसमें क्या होता है कि जब आपका कभी भी ऐसा हो जाता है कि आपने सडनली ब्रेक मारे, या फिर ऐसा हो जाता है कि खुदा ना खास्ता कभी एक्सीडेंट हो जाता है ऐसे, तो सिलेंडर का जो वेट है पीछे से सारा उठ करके आगे आ जाता है। मीन्स आपकी जो गाड़ी की चद्दर नीचे जो होती है, बॉडी होती है, वो फट जाती है, वो खुल जाती है। और उसके बाद क्या होता है, सिलेंडर इतना भारी होता है, पैंसठ से सत्तर किलो का सिलेंडर आपका सीधा अगली सीट पे आ जाता है। उसमें होता यह है कि आपके जो पैसेंजर बैठे हैं, आपकी फैमिली बैठी है, उसको भी नुकसानदेह है। भाई अगर सिलेंडर इतना भारी भरकम आगे आकर के आगे आ जाएगा, या किसी वजह से भी पीछे से अगर सेंटर ऑफ ग्रेविटी उसका ऊपर है, आगे आकर के गिरे, तो गाड़ी में एक्सीडेंट से तो नुकसान हो ना हो, पर सिलेंडर जब वो आगे आ जाएगा तो उससे हो सकता है कि काफ़ी लोग इंजर्ड हो जाएं। मैं मोटे मोटे शब्दों में बता दूं आपको, ऊंचा वाला स्टैंड ना लगवाएं।
ऊंचे वाले स्टैंड का सबसे खतरनाक और सबसे जो एक नुकसान यही है कि उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी उड़ जाता है और वो ब्रेक मारने पे चद्दर आपकी फट के फट सकती है गाड़ी की और वो आगे आ सकता है सिलेंडर। तो ये है। और दूसरा इंपॉर्टेंट मैं आपको चीज़ बताऊंगा कि जो आपका स्टेपनी होती है वो स्टेपनी जस्ट सिलेंडर के पीछे क्यों रखी जानी चाहिए। इसके पीछे भी रीज़न ये है, फॉर एग्जांपल अगर पीछे से आपकी गाड़ी हिट होती है या किसी वजह से पीछे से गाड़ी का एक्सीडेंट होता है तो आपको मतलब आपके जो पैसेंजर बैठे होंगे या फिर गाड़ी में जो भी लोग बैठे हैं वो सेफ रहेंगे, जस्ट because कि उसका जो फोर्स होगा दूसरी गाड़ी का वो आपके जो पीछे स्टेपनी रखी हुई है उसके ऊपर कहीं ना कहीं एब्जॉर्ब हो जाएगा, क्योंकि वो ज़्यादातर मतलब ये कहें कि वो स्टेपनी जो लगी होगी वो सारा जो वजन होगा या फिर कहेंगे जो पिछली गाड़ी से टक्कर होगी वो फोर्स झेल लेगी। आपके आप इससे क्या होगा, आपका जो सीएनजी का सिलेंडर है वो भी सेफ रहेगा, पैसेंजर भी कहीं हद तक सेफ रहेंगे। अब काफ़ी जगह जैसे ये होता है कि सिलेंडर के नीचे ही प्लेस करा दिया तो उससे नुकसान एक तो ये है कि एक तो स्टैंड आपको उठाना पड़ेगा सिलेंडर का, दूसरा आपको स्टेपनी को भी अगर आप नीचे लगा देते हैं तो पीछे से अगर टक्कर लगती है, हिट होती है गाड़ी, तो आपकी गाड़ी पीछे से भी डैमेज होगी और साथ ही साथ पैसेंजर को भी नुकसान हो सकता है। तो ये था दोस्तों, इसके लिए मैं आपको पोजीशन दिखा देता हूँ सिलेंडर की क्या रहनी चाहिए, सेंटर ऑफ ग्रेविटी ताकि बीच में रहे आपका सिलेंडर। अगर कभी भी सडनली बहुत तेजी से ब्रेक लगाए जाएं या आगे से कभी हिट होती है तो सिलेंडर मतलब खुल करके आगे ना आए या सिलेंडर अपनी जगह पे प्लेस रहे, सब लोग सेफ रहने चाहिए।
तो गाइस आप देख सकते हैं कि सिलेंडर की पोजीशन किस तरीके से होनी चाहिए, मतलब उसमें कौन सा ऐसा स्टैंड होना चाहिए जो कि मतलब उसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी बीच में रहे, आपको किसी भी तरीके से हार्मफुल ना रहे सिलेंडर। तो देख सकते हैं आप, ये सीएनजी का सिलेंडर लगा हुआ है, 12 किलो का सिलेंडर है, मारुति की स्विफ्ट में लगा हुआ है। तो आप इसकी फिटिंग देखिएगा ध्यान से, ये देखें आप कि ये बिल्कुल चिपका हुआ है चद्दर से, यानी कि कार की जो बॉडी है यहाँ पे होल किया गया था और बिल्कुल चिपका हुआ स्टैंड है। इसके नीचे ये एक, एक कहते हैं रबड़ का या यूं कहें एक ये कपड़े की पट्टी सी लगानी ज़रूरी है। ये बेल्ट टाइप से होती है, ये आपको प्रिवेंट करती है आपकी गाड़ी चद, की चद्दर के होल बड़े ना हो, यानी कि जब भी आप ब्रेक लेते हैं तो हर बार गाड़ी पूरे फोर्स के साथ आगे की तरफ जाता है सारा सामान। तो उसमें क्या होता है कि ये चद्दर धीरे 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 अगर ये बोल्ट ढीला होना शुरू हो जाएगा तो आपकी चद्दर खुलने लग जाएगी, छेद उसका बड़ा होने लग जाएगा। तो इसीलिए ये नीचे जो है कपड़े की पट्टी सी लगाई जाती है ताकि ये बना रहे, कसा रहे तरीके से। और कितनी भी बार आप ब्रेक मारें, जितनी बार भी आप ब्रेकिंग लेंगे तो इस पर कोई इफेक्ट ना पड़े। तो देख सकते हैं आप, ये बिल्कुल चिपका हुआ होना चाहिए। बहुत लोग क्या करते हैं, इसको स्टैंड को ऐसे उठा हुआ थोड़ा सा प्लेस करवाते हैं <clears throat> ताकि इसमें आपका सिलेंडर भी ऊंचा उठ जाए और आपका जो स्टेपनी होता है वो भी इसके नीचे प्लेस हो जाए। तो वो दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो वाला स्टैंड ना यूज़ करें, ना लगवाएं, क्योंकि ज़रा से आपके फ़ायदे के चक्कर में ये स्टेपनी नीचे आ जाएगी तो उससे क्या होगा, आपका लोग बाग सोचते थोड़ा स्पेस बच जाएगा, तो उसमें स्पेस में अपने लगेज वगैरह लोग बाग रख पाएंगे। बट वो गलत है दोस्तों, वो नहीं करवाना है आपको, इसलिए नहीं करवाना। एक तो सिलेंडर आपका बिल्कुल चिपका हुआ रहना चाहिए बॉडी से। यहाँ पे भी देखेंगे कपड़े की पट्टी सी एक बेल्ट सी लगी हुई है और उसके ऊपर ये सिलेंडर का जो स्टैंड होता है वो कसा हुआ है। तो इसी कंडीशन में होना बहुत ज़रूरी है, इसको उठवाएं ना। दूसरी कंडीशन देख रहे हैं आपकी स्टेपनी सिलेंडर के जस्ट पीछे प्लेस्ड है, तो आप देख सकते हैं ये जो स्टेपनी है यहीं प्लेस होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब कभी भी आपकी गाड़ी पीछे से हिट होती है तो आप देखेंगे कि जब पीछे से हिट होगी गाड़ी तो आपका काफ़ी हद तक जो फोर्स होगा इसके इस पे इसके ऊपर आकर के टिक जाता है, यानी कि ये बचा लेता है। इससे क्या होता है, आपका सिलेंडर भी सेफ रहेगा, साथ ही साथ को जो पैसेंजर को पैसेंजर्स बैठे हुए हैं वो भी सेफ रहेंगे। तो इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है दोस्तों, ये आपको एक तरीके से आपकी गाड़ी को और आपको सेफ़ रखता है, आपके सीएनजी के सिलेंडर को सेफ़ रखता है। इसको इसी तरीके से प्लेसमेंट ज़रूरी है, इसीलिए आपने देखा होगा वैगनार या कोई सी भी फैक्ट्री फिटेड कार भी आती है तो उसमें भी ये स्टेपनी इसी तरीके से प्लेस होती है। ठीक है दोस्तों, तो ये तो था दोस्तों कि आपको सीएनजी का प्लेसमेंट सिलेंडर का किस तरीके से रखना है, स्टेपनी किस तरीके से प्लेसमेंट होनी चाहिए ताकि दोनों ही सेफ रहें, गाड़ी भी सेफ रहे, किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम ना आए। तो ये दोस्तों वीडियो यहीं तक। और हाँ, अगर आपने चैनल को लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। मैं आने वाले समय में और भी टेक्निकल अपडेट, गाड़ी से जुड़े हुए अपडेट और सीएनजी से जुड़े हुए अपडेट लाता रहूँगा। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं तक, अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें और गुड बाय।